दोस्तों सब्सक्राइब कीजिए कंपिटिशन बोस चैनल को और दबाईए इस नौटिफिकेशन बैल को जीके, संस्क्राइब और करंट इशूज के हर टॉपिक्स, हर टेक्निक्स और हर टिप्स आपको मिलेंगी सबसे पहले नमस्कार दोस्तों, मैं हूनितेश, स्वागत है आपका अपने चैनल कंपिटिशन बोस पर दोस्तों आज हम बात करेंगे रूपक साहित्य की, लौकिक साहित्य में रूपक मीद विदा है कालिदास से लेकर के भास और काफी सारे ऐसे कभी हैं, जिन्होंने रूपक साहित्य में काभी कुछ लिखा है और इस पार्ट को बिल्कुल भी इग्नोर नहीं कर सकते, खास करके वो लोग जो किसी भी प्रकार के टेट या रीट के तयारी कर रहे है और जो नायाय ट्स्रеट के तैयारी कर रहे है क्योंके उस्पफख साहित्य के से काफी पार्ट जो है रूपक साहित्य में इस में से質 बनाकर दिया जाता है तो दोस्तो अचिंव रूपक साहित्य में और इसकी कभी हो को समझने लिए चलते neighborhood लास्रूम की करते qzza दोस्तों लोग के साथ देखे रहे हैं रूपक साइट यानि कि नाट्ट साइट भास महा करें भास का बेक्तितु और इनके तेरा नाटक पर बारे में बदा चुता हूं अब नाटक को हम जो है विस्ताश कोड़ा कोड़ा देखेंगे इनका पहला नाटक में प्रिधिया यह इनके नाटक का नाटक है ठीक है इसमें आप मताया था इसमें अंकों की संक्या है चार इसके जो है चार अंक है इसमें उद्यान और वासवदक्ता के प्रेम की कता है है ना उद्यान और वासवदक्ता ठीक है तो नायक और नायक का यहां के लिए हो गए अपने उद्या लेकिन यह क्या है उध्यान का मंतरी है यह सवागाइश्ट फट्रगडटेंग पुछा का है योगन रायन कोन है तो योगन रायन का मंतरी है इसका है इसका मंतरी घिए ये भी जो है वासका माताक है उधियर मुलक है इसमें अंगों के संट क्या है छेंग ये मैं पिछले वीडियो में बता चुप हम आपको देख लिए ना सबसे बढ़े चीद में तरो सपन है है ना सपन बासा धंता यहना कोई यह ऐसा लिंक है इसके आपनाम दिया रहे है तो कॉन है न चैनल को चैनल के तो इसमें एंद है सब ショ00 ठीक है न वो कौन है वो इसका 5 वह औत है और सब्सक्ष्पा न चैनल ठीकिक है अच्छा दूसरी बात कि इसमें है ऑरुन हैं अरुन है यह यहे नाम है यह चनल पाथ है पात्रोप आपकी जोब करों से भागत थैज...... जगय का नाम है लावान अने जब उदेन को हरा देता नाम के जा और याह इसफर के ले लेकré भूब वासंतथा को औरम और कर पदमा वे करता है बांदिया्श को छुपा, पदमावती के पास वावे तेड़ि मगण राजकुमार है ठीक है ना अघ्वाट्टिकोंने मगद राद फुमारी ठीक है अच्छा दुख नियास रक्षन इसलिए इसमें संधा रख्षन ठीक है वो भी इसमें कहा गया तो इसमें नायक कौने और नाइका है बासवतत्ता और इसका प्रदान रसे वो शंगार है अधी इसमें वैदर्म है न कि ये पहुंस्त साथ थेुज में सबख संक्य है इसमें इसमें जिक्राया घ् removing को देख कर Tomy जो है व्याइंड को समझ में आ जाए है फिर अभी शेख नाटक ये भी आना गया है अभिशेग नाटक में अंकों की संक्या है और यह कहां से लिए राम के राज्यमिशेग की गड़ना प्रमुक है इसलिए इसका अभिशेग रखता गया है तो इसकी जो खतावस्तु है वो कहां से है बाली के बद से नाटक की गड़ना अभिशेग नाटक में नहीं मिलती है फिर है उरुभंदम घ्रिक है यह नाटक मावारत पूलग है और लिखा इसको सब्सक्राइब का सब्सक्राइब का सब्सक्राइब का एक मात दुखांत नाटक नहीं है तो सब्सक्राइब का एक मात दुखांत नाटक कौन सा है वह पुरू भंगनम ठीक है यह मावरत मुलब नाटक है अब देखो फिर दूद्वार क्या है यह नाटक दूद्वार क्या है यह कला को लिए वैसे तो एक काम किये है इसकी विदा जो है वह व्यायोग क्या है इसकी विदा व्यायोग ढधर है इसमें कि महावारत के तरफ के मारफ के काँ और तरबार में नगेखे दूद के रूप में किसी भी प्रकार से जो हो सके तो युद्ध को टाव दिया जाए लेकिन किष्ण ने वह दिलोदन्य जो है वह वाजिर किष्ण की बात नहीं मानी थी फिर है पंचरात्राव पंचरात्राव यह क्या है संवखार है यह संवखार इसमें अपको कि संवखार है ती इसमें दिर्योदन क्या कहता है कि यह दूद दो पांच गाव जो है या आपने राज्जन में से लो किसको दे दे पाण्डों को दे detetius प्रस्ता उसने दिया था गुरू ध्रोणने दिया ठीक है न से उसने वहाओ रूना कर दिया तो यह ठीक Понच दिन और पर Yous पांस दिन में उनको डूंड कर राज्य को दिलवाई देगी है ना सत्क्या रखी थी कि द्रौन पांस दिन में पांड़ों को दूनेगे और उसके राज्य को दिलवा लेगे लेकिन दिरौन ने कहा किया पांस दिन में पांड़ों को डूंड लिया और उनको राज्य दिलवा और वीव से जोग फुत्र पैदा हुआ उसका नाम था गटोथकच यह भी एक क्या है व्याय हो गए और इसमें अंकर की संख्या एक है तो यह भी एक कांग की कहलाएगा इसमें क्या होता है जो अभी मन्यों के मृत्त्य हो जाती है तो वह दूद्ध बनाकर वीजा जाता है ल करण भार्ग करण का भार क्या है ठीक है यह उत्रस्टांक है यह मां उत्रस्टांक है उत्रस्टांक है अब क्या है इसमें कि यह भी एक कांग की है इसमें भी एक कांग की है ठीक है तो करण भार्ण में क्या है एक कांग की है और यह उत्रस्टांक है इसमें इंदर में क्या किया क्टी करन से कमश कुंदल माग लाई थे तो उसक्ति परदान तो इसक्ति इसक्ति नहीं को कमश इंडति कि कंद को दी ठी क्यों की उसने करन से कमशो कुंदल मागघ इधे करन केमा या तो आजम के का वग नहीं कर पाता से हैं तो नहीं करत है इसमें रखी रखता का मेरा ये एकांक ये संसी नहीं एक आंकी इसमें क्या था बीम पडोधकत से ब्रामन के पुती की रक्षा करता है और अपने पुत बदोधकत और जो है उसकी पतनी इडंबा यानि बीम की पतनी इडंबा से बिलका कुछ हो जाता है तो यह मद्यम व्यायोग में बीम की जो है कता बताई रही पिर बात चलिए ठीक है बाल चलिए वैसे इनका संव्षित परीचर में इसलिए वीडियो ने दे चुका हूं आप उसको जरूर देख लेना तो समझ में आ रहेगा यह क्या प्रकर्ण चल रहा है फिर बाल चलिए यह भी मावाद पूलब नाटा का विसमें पांच दूके ठीक है इसमान को फिर रचान परीगे अनिरे पर यह आप यह भी जो नाटक है किसका लिखा हुआ है माँ का भी भास का ही दिखावा आब पर अंकों कि सभाई एविमारक क्या है इसमें राजकुमार का नाम विश्णु से और कुंति वेज की पुत्री ये कुरंगी उसकी प्रणय का इसमें वर्णन है तो इसमें नायक कौन है अविबारक में अविमारक और कुरंगी ना यह इसका नाया आई है तो दोनों का प्रेम होता है इनका विभा हो जाता है यही अभी मारत में बताया गया है अब और बस्ता है वह सी आज़े हो दो पातर ससकत्म में यह बारगाः आता है यह एक प्रकरण पर इस संकील प्रकरण इसमें गणी का है इसमें वसंत सेना और चावधत कोने यह ब्रह्मन वयापरी है यह दोनों के बीच की परने कता का इसमें बढ़्न है कि उसका शुरू की जावधत कौने रहे है तो मिल्सक्तिकम के समाल ही है और यह भास की अपूर्ण रचना है यह सवार भास की अपूर रचना यह कौन सी है यह चारुदत्म जो है वह चारुदत्म अब कुछ और चीज़ मैं आपको बता रहे तो इसके बागे नहीं क्योंकि यह 13 नाटक और इससे संब्दी दिये परकर्ण चल रहा है तो मैं इसको बता रहूं कि और क्यों के चीज़ है ठीक है सबसे बड़ी बार जो मा कभी बाण मठ हुए उन्होंने क्या कहा बास के नाटक होंके लिए यह यह देव मंदिर के तुल्ले है बास के नाटक देव मंदिर तुल्ले हैं किसने कहा बाण भटने कहा कहा हर्ष चरितम में ठीक है यादि कि हर्ष बाण से लिए पहले क और जलन मित्र की संग्याद किसको दी है देखो जलन मित्र या इसको बनावर क्या कहीं है अगनी मित्र या अगनी मित्र या अगनी मित्र यह किसको का गया है भास को कहा गया है और जलन मित्र या अगनी मित्र किसको का गया है मां खवे भास को का गया है और कहने में वागपती राज यह इनका है इसमय वागपती राज कहा है अपने गरंत गौड़ बद में कहा है ठीक है न अच्छा भासोव हास है की उत्तिव पिसिद्ध आपको पता होगा सारा यह जीज तो भासोव हास है है ना यह अब भास के नाटक में मनोरण जटा बहुत कुछ मिलती है यह सने के अगा कुछ हसात है वास के जो नाटक है इसलि लिए तो दोस्तों आज के लिए यह वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट में जरूर लिखेंगे क्योंकि आप जितने ज़्यादा कमेंट करेंगे और जो भी कमेंट में लिखेंगे तब मुझे पता चल पाएगा कि आपकी डिमांड क्या है और मैं उसके नहीं नहीं वीडियो आपको बना करके डाल सकूँगा तो दोस्तों अगर यह वीडियो आपको पसल नहीं तो आप इसको लाइक और शेयर जरूर करें और साथ ही अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किय करें और दोस्तों इसमें बैल आइकन है उसको जरूर दबाएं क्योंकि उससे जो भी नए वीडियो में बनाओनों वह आप तक बहुत जल्दी पहुंट रहें तो दोस्तों ऐसे किसी वीडियो के साथ मैं बहुत जल्दी हाजिर होता हूं तब तक के लिए नमस्कार